मुख्यमंत्री भुपेश बगहिल के इच्छा के अनुरूप प्रदेश वासियों को घर बैठे शास्किय सेवाओं का फायदा मिल रहा है और ये संभव हो सका है मुख्यमंत्री मितान योजना की बदौलत आज मुख्यमंत्री मितान योजना लोगों के बीच काफी लोग प्रिय है इस योजना के जरिये बेहत कम समय में ही लोगों को शास्किय दस्तावेज घर बैठे मिल रहा है देखे रिपॉर्ट 36 गड़ वासियों के लिए बगेल सरकार की मितान योजना वर्दान साबित हो रही है प्रदेश वासियों को शासन के कई विभागों की 100 से ज्यादा सेवाओं का फाइदा घर बैठे मिल रहा है मितान योजना मुख्यमंत्री भुपेश बगेल की परिकल्पना को साकार करने के लिए शुरू की गई थी इस योजना के जरिये शास्किय सेवाओं का लाव आम नागरिक को मितानों के माध्यम से दिया जा रहा है मितान योजना से हिद्गराहियों में खुशी की लहर घर बैठे इस योजना के जरिये बेहत कम समय में ही शास्किय दस्तावेज लोगों को मितानों की ओर से घर पहुचा कर उपलब्ध कराए गए है प्रदेश सरकार के द्वारा सुरू किया गया मितान योजना काफी अच्छी योजना है इसका लाब बहुतों को मिल रहा है वसी बैस देखेंगे आज कल लोगों को समय का भाव है जगदलपूर नगर निगम की ओर से मितान योजना की तहरा है 895 आवेदन मिले हैं जिसमें 614 आवेदन पात रपाए गए हैं जिसमें 599 हित्गराहियों को घर पहुंच सेवा से लाभानवित किया गया है मुख्यमंत्री मितान योजना शाषिकी सेवाओं की घर पहुंच सेवा है अब घर बैठे एक कॉल पर शाषिकी सेवाओं उपलब्ध हो रही हैं इसमें लगभग अभी 15 सर्विसस जोड़े गए हैं जिसमें तैसील के 6 सर्विसस हैं आई, निवास, जाती, STSC, OBC एबं भूमी सूचना और भूमी रिकॉर्ड के नकल इसके साथ ही निगम की 7 सर्विसस जोड़ी गए हैं जिसमें जन प्रमान पत्र, मृत्यू प्रमान पत्र, विवाह प्रमान पत्र और दुकान एबं स्थापना प्रमान पत्र इसके साथ ही जन्म मृत्यू एवं विवाह की सुधार की आवशक्ता हो तो वो प्रमानपत्र उपलब्ध कराया जा रहा है अब तक 1100 से जादा हमको आवधन पराप्त हुए है और 1100 आवधन में इसे उसका परिच्छन करके हम लोगों ने लगभग 719 प्रमाण पत्र जो संबंदित आवधन हैं उनको हम लोगों ने जाली किया है उनकी घर में उनको पहुचाया है मुख्यमंत्री भूपेश बगिल ने 1 मैं 2022 को श्रम दिवस के मौखे पर मितान योजना लॉंच की थी इस योजना के तहट अधिवास प्रमाण पत्र, अनुसूचित जाती, अनुसूचित जन जाती, प्रमाण पत्र, अन्य पिछडा वर्ग प्रमाण पत्र, आय प्रमाण पत्र, मृत्यु प्रमाण पत्र, विवाह पंजी करण और प्रमाण पत्र जैसी सेवाएं दी जा रही है मैं सियोजना के बारे में बताना चाहाँगा कि घर बैठे हम इस योजना का लाब ले सकते हैं यदि किसी भी वेक्षिक को चाहे वो राजस सम्मंदित जाती निवास प्रमाण पत्र हो आय प्रमाण पत्र हो या फिर जमीन से संबंदित कोई काम कराना हो, इसके कोई नकल दस्तावेद लेना हो, या नगरपालिक निगम से संबंदित कोई काम हो, जन प्रमाण पत्र हो, या फिर विवाह पंजी करन हो, या मरति प्रमाण पत्र हो, गुमास्ता लाइसेंस यदि लेना है, तो इस प्रका यह आविदक के पास है और आवदक के जो भी डाकुमेंट्स है उसको ऊंलाइन अपलोड करते हैं और अपलोड होने के बाद संबंदित विभाग को यह पहुंच जाता है यहे राजस संबंदित कोई काम कराना हो यह आविदन हो, तो तैसेल दार के आड़ी में हो जाता है और यदि नगर पालिक निगम से संबंदित है तो आयुक्त नगर पालिक निगम के आईडी में ये पहुंच जाता है कुल मिलाकर मितान योजना का एक मात्र उद्देश प्रदेश वासियों को सहजता से घर बैठे शास्किय सुवधाई प्रदान कराना है और मितान योजना भुपेश सरकार और प्रदेश वासियों के बीज एक महत फून कड़ी सावित हो रही है इस योजना के जरिये शासन के प्रती लोगों का विश्वास स्रदड़ हुआ है ब्यूरो रिपॉर्ट बंसल नियोज